हाय मैं YouTube family, welcome back to middle class family Rasoi. आज मैं आपको नया रेसिपी दिखा रही हूँ। Aamla Ka Achar बहुत टेस्टी यम्मी रहता है। ये नया तरीके से आप बना के देख लीजिए, तीन चार साल तक भी ख़राब नहीं होगा। मैं कुछ टिप्स भी आपको बता रही हूँ, वो फॉलो कर दिए तो तीन चार साल तक आपको टेस्टी Aamla Ka Achar खा सकते हैं। देखिए मैंने दो किलो आंवला लिया है, उसको सब मैंने देखिए उसका अंदर का गुठली निकाल दिया है, ऐसा काट काट के मैंने रख दिया है। अभी गैस का ऊपर मैंने कढ़ाई रख दिया, गर्म होते ही मैंने तिल का तेल डाल दिया, क्योंकि क्या होता है अचार में ना तिल का तेल बहुत टेस्टी देता है। एक बार आप तिल का तेल में बना के देखिए। तेल गर्म होते मैंने काट के रखा था आंवला को, इसका अंदर डाल दिया। आंवला है ना ब्राउन कलर होने तक हमने इसको फ्राई कर देंगे, तो इस क्या जल्दी ख़राब भी नहीं होता है और टेस्ट भी अच्छा रहता है इसका। एक बार आप ऐसा बना के देख लीजिए, तब आपको इसका टेस्ट पता चलेगा। देखिए ब्राउन कलर हो गया है, मैंने अभी इसको सब निकाल के स्टेनर में डाल देती हूँ। स्टेनर में इसके लिए डाल रहे एक्स्ट्रा ऑयल रहता है तो सब नीचे चले जाएगा। देखिए अभी मैंने सब फ्राई करके निकाल दिया। अभी एक कढ़ाई गैस को ऊपर रख दिया, उसमें मैंने देखिए छः स्पून मैंने सरसों डाल दिया। सिम में रख के इसको अच्छी तरह हम फ्राई कर देंगे। फ्राई हो गए, उसको साइड में रख दिया। अभी चार स्पून मैंने मेथी डाल के उसको भी सिम में रख के अच्छी तरह ब्राउन कलर हो होने तक हमने इसको फ्राई कर देंगे। देखिए ऐसा आप फ्राई कर दीजिए। उसके बाद हमने इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हमने मिक्सी में डाल के दरदरा पीस लेंगे। ज़्यादा पेस्ट मत कीजिए, इसको दरदरा पीस के हम निकाल लेंगे। अभी देखिए बचा हुआ तेल था उसका अंदर मैंने दो किलो आंवला के लिए आधा किलो मैंने लहसुन लिया है। देखिए ये एक लहसुन में मैंने चार पीस करके फ्राई कर रही हूँ बचा हुआ तेल में। अभी दो कली कड़ी पत्ता लेके उसका पत्ता को भी मैंने इसका अंदर डाल के फ्राई कर रही हूँ। अभी इसको भी हमने ब्राउन कलर होने तक इसको हमने अच्छी तरह फ्राई करके निकाल लेंगे। इसका खुशबू है ना अचार में बहुत टेस्टी दे देता है। अभी देखिए थोड़ा हल्का सा ब्राउन कलर हो गया है। अभी मैंने दस स्पून मिर्चा पाउडर डाल रही हूँ। आपको इससे भी ज़्यादा तीखा चाहिए तो ज़्यादा डाल सकते हैं। अभी देखिए मैंने पचास ग्राम कश्मीरी चिल्ली पाउडर डाल रही हूँ। अभी मैंने पीस के दरदरा पीस के रखा था मेथी और सरसों, वो भी इसका अंदर डाल दिया। सिम में रख के एक बार थोड़ा इसको अच्छी तरह फ्राई कर दीजिए, क्योंकि हमने मिर्चा डाला है ना वो थोड़ा फ्राई होना चाहिए इसीलिए। अभी देखिए हींग लिया है मैंने पच्चीस ग्राम का, हींग भी डाल दीजिए, क्योंकि अचार में मेन रहता है हींग। हींग का खुशबू है ना बहुत अच्छा देता है और डाइजेशन के लिए भी अच्छा है, और स्पेशली अचार में तो हींग चाहिए चाहिए। तो ट्वेंटी फाइव ग्राम मैंने हींग डाल दिया है। अभी सब सिम में रख के अच्छी तरह हमने फ्राई कर दिया है। अभी देखिए मैंने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दिया है, आधा किलो नमक डाल दिया मैंने। दो किलो आंवला के लिए आधा किलो नमक डाल दिया। आपका टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दीजिए। सब सिम में रख के फ्राई कर दिया है। अभी मैंने फ्राई करके रखा था आंवला को भी हमने इसका अंदर डाल देंगे।
फ्राई करके डालते हैं ना, बहुत टेस्टी रहता है। एक बार ज़रूर आप इसको ट्राई करके देखिए। अभी देखिए सब आंवला को मैंने इसका अंदर डाल दिया है। अभी इसको अच्छी तरह हमने मिक्स कर देंगे। मैंने इसमें एक ड्रॉप्स भी पानी नहीं डाला है। इसमें है ना थोड़ा तेल ज़्यादा चाहिए, तेल का तेल ही मैंने यूज़ किया है। आपको ऐसा लगता है और भी थोड़ा तेल चाहिए, तब आपने इसको कच्चा तेल मत डालिए, गरम करके तेल को डाल दीजिए। अभी इसको अच्छी तरह हमने मिक्स कर देंगे। बहुत टेस्टी, कितना पुराना होते जाएगा उतना इसका टेस्ट भी बढ़ जाता है। और आंवला तो आपको पता ही है, हेल्थ के लिए सब बहुत अच्छा है। ज़रूर इस तरह आप ट्राई करके देखिए। अभी सब मिक्स करने के बाद है ना, एक जार ले लीजिए, कांच का जार ले लिया तो बहुत अच्छा है। उसको अच्छी तरह धो के धूप में रख के उसके बाद उसका अंदर आप डाल दीजिए। डालने के बाद है ना, इसको आप टिप्स में बता रही हूँ, इसका ढक्कन एकदम टाइट रहना चाहिए। एक आपने कुछ भी प्लास्टिक का कवर नहीं तो कपड़ा कुछ भी रखे, उसका ऊपर आप ढक्कन रख के टाइट कर दीजिए, तब ये ख़राब नहीं होगा। और आपको डेली यूज़ के लिए है ना, एक छोटा सा बॉटल में आप निकाल के रख दीजिए और पूरा स्टोरेज एक बड़ा डब्बा में डाल के रख दीजिए। वो आप निकालते हैं, उसका अंदर गीला हुआ स्पून नहीं डालना चाहिए और एकदम क्लीन मेंटेन कर दीजिए, तब आपका अचार ख़राब नहीं होगा। दो या तीन साल तक भी अचार ख़राब नहीं होता है, क्योंकि मैं इसको यूज़ करती हूँ ना, दो तीन साल तक कुछ भी नहीं होता है, एज it is, और भी टेस्ट बढ़ते जाएगा। ऐसे मैंने बताया, वही टिप्स फॉलो करके आप बना के देख लीजिए। अच्छा लगता है तो मेरे ब्लॉग को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. Next blog में मिलेंगे, तब तक के लिए।